अगर बात बजट ईवी कार्स की हो तो इस कार की न्यूज़ आपको काफ़ी ज़्यादा देखने के लिए मिलेगी। इस कार का जो डिज़ाइन है उसे स्पेशली ट्रैफिक और सिटी के यूज़ के लिए ही बनाया गया है। इस कार के साइज़ को देखकर कोई भी ये नहीं कह सकता कि ये कार आपको 230 किलोमीटर तक की ड्राइविंग रेंज प्रोवाइड कर सकती है और कार की जो टॉप स्पीड है वो भी 90 किलोमीटर पर आवर के आसपास है। तो आज बात करेंगे एक मिनी ईवी कार के बारे में जिसका साइज टाटा नैनो से भी कम है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप नीचे वाले सब्सक्राइब बटन को भी दबा सकते हैं। तो कार का नाम है माइक्रोलाइन, जिसे कंपनी ने कार और बाइक के डिजाइन को मर्ज करने के बाद इस कार को बनाया है। फॉरेन मार्केट में इस कार की एडवांस बुकिंग पहले से ही काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, जबकि ये कार अभी प्रोडक्शन के लिए भी नहीं गई है। इस कार का जो चीज़ यूनिक बनाती है वो है इस कार के डोर ओपनिंग का स्टाइल, जो कि BMW की इसेटा की तरह ही ओपन होता है। इसेटा भी BMW की तरफ से एक मिनी इंजन कार काफ़ी टाइम पहले लॉन्च की गई थी और ये कार भी लुक्स में BMW इसेटा के फेसलिफ्ट जैसी ही लगती है। इस कार की जो सबसे बड़ी डिसएडवांटेज है वो है इस कार की सिटिंग कैपेसिटी, क्योंकि इस कार में सिर्फ दो ही लोग बैठ सकते हैं। फॉरेन कंट्री में हो सकता है ये ज़्यादा बड़ा इशू ना हो, लेकिन पर इंडिया में five seater budget EV car की डिमांड सबसे ज़्यादा है। इस कार में 535 केजी का वेट है। बेस मॉडल में 150 किलोमीटर तक की रेंज आपको ऑफर की जाती है और टॉप ऑफ द वेरिएंट में 235 किलोमीटर तक की मैक्सिमम ड्राइविंग रेंज आपको ऑफर की जाती है। साथ ही इस कार को आप सिंपल चार्जर से भी 4 आवर्स में फुल चार्ज कर सकते हैं और फिर 200 किलोमीटर तक आराम से यूज़ भी कर सकते हैं। कार का जो फ्रंट डिज़ाइन है उसके दोनों साइड्स में आपको मिरर टाइप हेडलाइट्स भी दी गई हैं। साथ ही बोनेट पे आपको लॉन्ग टाइप डीआरएल भी देखने को मिलती है, जो इस कार को काफ़ी फ्यूचरिस्टिक सा लुक प्रोवाइड करती है। अगर कार के रियर लुक की बात करें तो कार भले ही साइज में छोटी है, पर उसके बावजूद भी कार का डिज़ाइन काफ़ी प्रीमियम है। कार की जो बैटरीज की क्वालिटी है वो भी काफ़ी टॉप नोच है, क्योंकि इस कार में टेस्लास की बैटरी को यूज़ किया गया है, जो कि पूरे वर्ल्ड में सबसे फेमस और अच्छी भी कार्स को बनाते हैं। तो कार काफ़ी लॉन्ग टाइम तक भी रिलायबल रहने वाली है। कार का जो प्राइस है वो 7 से 9 लाख रुपए तक रह सकता है, जो कि इंडिया में एक टू सीटर कार होने के हिसाब से ज़्यादा बजट फ्रेंडली तो लोगों को नहीं लगेगा। और क्या आप लोग इस कार को परचेस करना चाहेंगे, ये बात भी कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। तो यही थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और कार पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में फिर किसी नए टॉपिक के साथ।